साथियों क्या आप UPSI 2020 अच्छे नंबर्स से पास करना चाहते हैं तो हम लेकर आएं आपके लिए निश्चे UPSI 2020 बैच इसके लिए डाउनलोड कीजे हमारी एक्जाम पर ओफिशिल एप या फोन कीजे हमें निमलिखे नंबरों पर स्थाल पिए नंबरों कीजे एक अच्छे एकर आपके लिए। झाल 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 हेलो सुडेंट्स हमें एक्जाम्पुर कलम सिक्रान्ती और मैं प्रीती आपका अपने परिवार एक्जाम्पुर में सागत करती हूँ आप सभी को आप सभी का अदर दिन बीच चुका है जो की बहुत अच्छरा होगा और बाकी का दिन भी आपका मंगल में हो शुब हो तो क्लास स्टार्ट हो चुकी एक बार जल्दी से आजाईए शुकी आप लोगो को पता है हम प्लॉटर तक मतलब हमने प्रिंटर कर लिया था हमने इंपस और कंप्रेटर कर लिये थे हमने बहुत आश्म घर उठ caternect कर गरी मैं और इसके के बात आज हम कोश्टन्स को भी करने वाले हैं तो कोश्टन्स यहां पर कम होंगे बेशक साथ या आट होंगे लेकिन उसके हर एक option को हम थोड़ा explain करके समझेंगे ताकि हमारे कोश्टन्स भी साथ के साथ तैयार हो सके चलिए तो करते हैं बिल्कुल भी class start हो चुकी है good afternoon जी very very good afternoon class start हो चुकी है तो यहां पर start करेंगे अपनी topic आज का जो कि हमारा projector के साथ अच्छा प्रोजेक्टर के बारे मैंने आप लोगों को homework दिया था कि प्रोजेक्टर के बारे में पता कर के बताईएगा कि projector का invention किसने किया projector को invent किसने किया projector का अविशकार करने वाले व्यक्ति का नाम किया था तो आप में से बहुत सारे students ने नाम किया मतलब homework किया था और कुछ का सही भी था और कुछ ने थोड़ा मतलब confused हो गए थे option में तो यहां पे अगर में प्रजेक्टर में बता हो यहां पे तो जो प्रोजेक्टर के real inventor जिसको बो आजाता है क्या नाम था इयर्ड वीयर्ड म्यू बृचद क्या नाम था एर्ड वियर्ड अन का नाम था ईयर्ड वियर्ड प्रोजक्法 को यूसकल क्या यह इनका नाम था इन्होंने क्या था इन्होंने ही इन्वेंशन किया था प्रोजेक्टर का इन्होंने क्या था तो इन्होंने ही इन्वेंशन किया था प्रोजेक्टर का हो कि वही क्लास स्टार्ट हो चुकिया हां जी बिल्कुल ठीक है गेमिंग विद अकी जी कब वह था तो रखा गया था zoo Priccy scope ठीक हे वैसे एतना जरुडी नहीं बेठा पता होना चाहिए तो क्या नम राखा गया था जू प्रेकसी जू प्रेक्सी scope घू प्रेक्सी सको ठीक है इसका नाम तरुए था लेकिन आगे और चलके किसका ही नाम हमने क्या रख दिया प्रोजक्टर गदिया और इसे काम करता है चैना क्से हो त्योंग कि यह एद्व यह प्रोजेक्टर गिए प्रोजेक्टर से मूवी देखते हैं तो बिंश वाले सींक करते-कर यह खुड़ेज़ पर चढ़ गया तो यह वियर्ड भीड विज इनोंने 19 नोने 1879 में क्या करा था तो प्रोजेक्टर का विशिकार किया था अब मैं यहां पर थोड़ा clear कर देती हूं नहीं हां जी अच्छा दो मिनट में लेट क्यों आई हूं ओ अच्छा चलो कोई बात में ट्रेल लेट हो जाती है यात्रियों को टाइम पर आना होता है ठीक है वैसे लेट नहीं थी टाइम पर स्टार्ट हुई है ऐसे भयंकर कि कुछ स्टूरेंट्स ने आंसर कर रखा था जॉन लॉगल बेड कुछ स्टूरेंट्स ने आंसर कर रखा था जॉन जॉन लॉगल जॉन लॉगल ब्रेड ठीक है तो उनको बता देती हूं मैं यह आंसर नहीं होगा अभी देखना क्यों नहीं होगा कंफ्यूस करने क्लिए दे सकता है option के अंदर भी देखो 1926 में जॉन लॉगल ब्रेट ने इन्वेंशन किया था एक electronic किसका टीवी का टेलिवीजन का जिसके अंदर आप moving picture देख सकते हो जिसके अंदर picture देख सकते हैं वीडियो देख सकते हैं तो पहला electronic television जो उसमें moving picture देख सकते हैं वह invention किया था लॉगल ने ठीक है जॉन लॉगल ने लेकिन projector की बात की जाए तो वह एर्ड वीर्ड ब्रिज क्योंकि वह क्या कर रहे थे तो movie बनाते बनाते ब्रिज में चड़ गए थे clear तो 1879 में किया था ठीक है चली याद रख कि यह क्या है तो यह भी आपका एक output device होता है कैसा होता है output device होता है इसमें तीन आपकी क्या लगी होती स्क्रीन लगी होती है और तीन इस्क्रीन से गुजर कर रोषनी को बहर डाला जाता है तब पर इसकी पूरी चित्र चल चित्र वीडियो बननी शुरू हो जाती है चलो आगे चले है ऑपी ओकी यह दोनों अलग आलग नहीं यह दोनों एक ही है ठीक है इनका सरनी में यड वियर और मियू बिज़ यह एक ही बंदा है ठीक है यह एक ही परसन है और यह इनका सर ने में क्लियर चलो आगे चलते हैं प्रोजेक्टर के आगे आप चलोगे तो यहां पर नेक्स आता है आपका उटपोर्ट डिवाइस प्लोटर ठीक है तो प्लोटर में बहुत क्या होता है printer पर आपनी command दी computer शुठाकर उसने आपको print करके दे दिया ऐसा ही तो करता है काम printer printer क्या करेगा आपकी computer में कोई PDF आपने डाउनलोड कर लगी थी अब आप क्या करते हो इसका print इसका control प्लस-P करते हो तो यह क्या करेगा printer आपकी कमांड को ही प्रिंट करके देदेगा यही काम होता है प्रिंट का लेकिन प्लाटर में लगा होता है यहां पर ऐसंगा यह चित्र दखेना होगा जिसमें यह पैन लगा हुआ तो प्लाटर मेंली सिर्फ प्रिंट करने का काम नहीं करता यह ग्राफिक्स बनाने के लिए इस्तमाल होता है किसके लिए होता है तो प्लॉटर आपका ग्राफिक्स बनाने के लिए इस्तमाल होता है अब आपको ग्राफिक्स बनाने की क्या जुरत है जब हम प्रिंट कर सकते हैं तो हमको क् ग्राफिक्स होती है ना जो हम बनाते हैं जो यह पैन से अपने आप बना रहा है वो बिलकुल रियल होता है बिलकुल रियल की तरह लगता है और यहां पे यहां पर plotter की मदद तो plotter खुद से अपने पैंस से उसको प्रिंट करना शुरू करता है और जरूरी नहीं कि plotter सिर्फ काले और जो सफेध है मतलब ब्लैक और वाइठ ही प्रिंट करें उसके अंदर कलर भी होते हैं रंग भी होते हैं तो वो रंगीन चीजों को भी प्रिंट कर सकता है ठीक है हांजी क्या होगा वो ओके तो वो क्या हो जाता है वह आपका होता है plotter क्या कहलाता है plotter अच्छा plotter का invention किस नहीं किया था plotter को invent करने वाले कौन सी व्यक्ति थी बताएगा कोई यहां पर plotter invented by किसके द्वारा इसका अविश्कार किया गया था plotter के अविश्कार कौन थे plotter के अविश्कार कौन थे plotter को invent करने वाले व्यक्ति का नाम क्या था हाँ जी हाई क्वालिटी यहाँ पर आपको आउट्पुट मिलती है बिल्कुल एक्क्यूरेसी के साथ ठीक है बिल्कुल क्लीनेस के साथ देखो आप इसको ऐसे समझ सकते हूँ आप अगर फोटो क्लिक करवाने चाहते हो यह एक एक्जामपल समझाती हूँ अगर आप फोटो सब्सक्राइब तो मंदिर में जाते हैं कहीं तो भी तो वहाँ पर छीज़ बनाने वाले भी लोगोंते हैं तो वह नहीं करते हूँ हो翁 तक हुआ पका सक्कैच उतार देंगे तो जो सोटारा जा रहा है वो काम करई है प्लाटर का और जो कैमरे से सीधा आप लिक को देदीता है वो हो रहा है काम पृंटर का दोनों में समझ में हागे अंतर ओकी आप शूंट के ओदेखो यहाँ भर मात करते हैं हाँ जी देखो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखो गे फू शॉचाय माने यहाँ पर आँसर भीरा सुमेच जelf blossom रेमींग तो रेम toimल सही आजा रहा है यहां पे ओके यहांपे देखो यह अगराम बात करते में तो बिलकुल रैमिंग टो रैमिंग्टर रेमिंग्टर रेट या दरकना इसके इंवेंटर थे एसके रिवेंटर कौन थे तो मपन उइन धुए था फ्लोटर का और फ्लोटर का इन्वेंशन करने वाले वयक्ती ते रंबिंग्टोर को याद रख सकते हूं ठीक है चलो तो लैंड की क्या बनाई उन्हों एक plot था तो उस लैंड का उन्हों ने बनाया एक ग्राफ तो लैंड से रेंट ऐसे करके भी आप इसको याद रख सकते हो clear हांज याद रखना यहां पर 1953 यह जरूर याद रखना इयर इसका एक पूछ लेता है दोनों में अंतर समझ में आया ना कि यहां पे प्री जो प्लॉटर होता है वह भी आउपूट है प्रिंटर भी आउट पूट है लेकिन यह ग्राफिक्स और स्केश के लिए सका काम होता है अगर स्केश के लिए या फिर बात करती हूं ग्राफिक्स की तो हम इस्तेमाल करते हैं कि आपके पास phone है न, phone को क्या होता है, बहुत कई बार हम phone को speaker पे डाल देते हैं, speaker पे बात करते हैं, या कोई गाना सुन रहे हो, तो गाना जहां से निकल रहा है, आपके phone के, जो device के थू होकर जा रहा है, वो भी speaker होता है, तो speaker चाहे हम अलग से खरीदे या ना खरीदे, वो inbuilt हमारे phone के अंदर, laptop के अंदर, या फिर हमारे system के अंदर होता ही होता है, ठीक है, तो speaker क्या कर रहा है, तो यह जो ध्वनी, आपके computer के अंदर, जो भी file save है, आपके computer के अंदर, जो भी file save है, वो speaker के माध्यम से बाहर की तरफ आ रही है, तो यहां पर क्या हो रहा है, तो यहा देखने को मिल रहे होंगे लेकिन आपको याद है जब किसी नेता का भाशन होता है या स्कूल के टाइम इसकूल में जब स्टार्टिंग में क्या होती थी हमारी प्रेयर होती थी तो वहां पे speaker होता था loud speaker उसे बोलते थे वह कुछ इस तरीके का दिखता था ना loud speaker होता था और जो principal होते थे टीचर होते थे उनके हाथ में microphone होता था या mic होता था तो वह बोलते थे तो उनकी आवाज loud speaker से बहुत दूर-दूर तक सुनाई देती थी ठीक है तो speaker पहले loud speaker था अब भी कहा loud speaker ही होता है बता आवास थोड़ी से सको हम क्या कर सकते हैं इसके वाज को कम ज्यादा कर सकते हैं तो कहा loud speaker में भी option अगया ठीक है तो यहीजो loud speaker था यहीं इसका जनक माना जाता है और इसको बनाने वाले व्यक्ति कौन थे तो बिल्कुल कौन तैंस को बनाने वाले ochtty हां जी इसको बनाने वाले व्यक्ति कौन थे लिब्रे उफिस कपढ़ाओगी हिमेंद्र जी अभी देखो हम सिस्टमैटिक वेसे चल रहे हैं लिब्रे उफिस नी माइक्रोसफ्ट उफिस आप लोग इस लिबस में तो Microsoft Office और Libre Office 90% सेम है जहां पर डिफ्रेंस आएगा मैं बता दूंगी जब पढ़ाओंगी अभी नहीं अभी तो memory चलनी रैम रोम चलना है चलो तो यहां पर लिखो अगर हम बात करते हैं मैं कहले थी किसने इंवेंट किया था प्र्स और को तो बिल्कुل ऐलेक्सेंड्र ग्रहाम बैल किनो ऑनिक या Sport in suo Nirmand करने वाली विक्ति कॉंध quan एक मिन ठीट है इसको इसको और हम रिकल रहे थी कौन दे तो इसको जहां पर लिक इन इन इंवैं डाइन वाहिन और किया था तो इन्वेंटेड करने वाली व्यक्ति थे अलेक्सेंडर ग्राहम बैल क्या नाम था इनका अलेक्सेंडर अलेक्सेंडर ग्राहम बैल इनोनी क्या किया था इनोनी इन्वेंट किया था इस्पीकर को अच्छा बैल से आपको कुछ याद आया ठीक है यहां पर वेलिक् में AT&T Lab बना है जहां हमने जनरेशन पढ़ी थी तो याद है न AT&T Lab के बारे में पढ़ा था AT&T Lab जो कि अमेरिका में हैं जिसमें C Language बनी जिसमें Unix operating system बना जिसके अंदर computer के बहुत सारे विकास और development होते ही रहते हैं ठीक है तो यह उनिक 76 में loud speaker का निर्मान हुआ Alexander Graham Bell के द्वारा और आगे चलकर यह speaker का form ले लेता है speaker काम किस पर करता है कौन से mechanism पर काम करता है हां जी speaker कौन से mechanism पर काम करता है यह बताना है आपको ठीक है अच्छा मैं कौन से स्कूल से पढ़ी थी छोड़ो उसमें क्या रखा है ना सबकाई स्कूल सबसे अच्छा होता है देखो अगर मैं बात करते हूं विए speaker की- तो speaker आपका है अगर आप ऍसकूल करने ख़ोगी के उपर एक कॉई होता है मतलब इसको टार लिप्टा हुआ होता है जो की electromagnetic फील्ड वाला काम करेगा मतलब जैसे उस तार पे आप बिजली को electricity को connect करोगे वो magnet बन जाता है और नीचे उसके चुम्बक होता है तो यहां पर आपको पता होगा देखो आपने कभी देखा है जो यह जब गाने सुनते हैं तो स्वी कर यह उपर उपर करता है ना अच्छा यहां अफ है अध्याय करते है तो आपका क्या होचाहेगा छूम्बक लगा है और जो टार लगी है दोनों के सेंट पोल होते हैं मतलब साओ्ह पोल साउथ पोल और जब भी चुम्बक के सेंट पोल को आप आपस में टच करो कि वह कभी टच नहीं होते चिपकते नहीं है वो दूर भागते ऊहना अपोगते करते हैं आपोज़े फिल्ड पर ही काम करता है 1876 ग्लेक्सेंडर ग्रहम बेल की द्वारा इंवेंट किया गया लाउड स्पीकर चलो आगे देखें आप हां जी बिल्कुल वेव की वजह से बिल्कुल सही चलिए आगे देखते हैं तो इसके बाद आता है आपका हैड फोन इसके बाद आप नेक्स्ट आपका आता है आपको डिवाइस वेड़व तो का इस्तमाल अब तो हम सब्ह लोग कर रहे रहे हैं और में एड़फोन का इसन्टमाल भाहर घूमने चाहरे हो बहूं लेकिन प्रहां क्याने तो जैसे को सेंटर ना बीपी वगारा जोते है जैसे की एटल की सिंवे रहे होती है तो काल करते हो ना कॉल सेंटर पे की बहले सिम नहीं चल रही है यह लैट टॉप आपके पास लिनोव और किसी भी कंपनी का तो आप कॉल करते हो किसमें गड़ बड़ आ गई यह वा का इस्तमाल होना दीरे दीरे शुरू हो चुका था ठीक है अगर में बात करते किसकी हैड़फॉन की बात करते हैं अच्छा इसके अंदर क्या होता है तो इसके अंदर भी इलेक्रिव वेव्ज होती हैं बस यहां पर आपको याद रखना है कि हैड़फॉन कब इंवेंट किया गया था और किसके द्वारा हैड़फोन का इंवेंशन हुआ तो हैड़फोन इन्वेंटेड वाई ठीक है है हैड़फोन जो है आपका इसके अविश्कारक कौन थे हैड़फोन के अविश्कारक कौन थे किसने अविश्कार किया था हैड़फोन का हां जी बताने हैड़फोन क city किया था John the headphone को inवेंट करने वाले व्यक्ति का नाम क्या था तो उनका नाम सा नथा nathalion belt win locked relaxation इनका नाम था ने थैलिएन ने थैलिएन बैल्ड विन उनीन बैल्ड विन ठीक है बस याद रखना इनका नाम किया थे एक वेक्थिटी तिक है इनका नाम था निठेलियन निठेलियन बेंड विल्ड क्या है तो बैल्ड बैल्ड विल्ड ये इनका नाम था इन्हों ने क्या किया था तो इन्हों नहीं ही अविश्कार किया था हेड़फोन का 1910 में ठीक है 1910 में इसका विश्कार किया गया था 1910 में इसका विश्कार किया गया था और सब सबसे पहले इस्तवाल हो था यूस मीं अमेरिका में ठीक है तो सबसे पहली यह कहां पर समय हुआ यूस अमेरिका मी 1910 का에서 मालम इसको विशकार कियाक किसके दीष आरह विशकार किया था निथा लियन बैल्ड विन यह जीत गए बैल्ड विन जीत गए है ना वहां से आप इसको याद रख सकते हूं ठीक है चलो आया समझ में हां क्लियर है ना इन्हों नहीं क्या किया था इन्हों नहीं सब्सक्राइब करेंट अगर आपने इसके आपका मतलब मेरा मतलब है कि जो हैड़फोन होता है वह भी आउटपुट डिवाइस है क्योंकि आप गानी सुनते हो तो उस गानी को आपके हैडफोन से करनेट करके आपको सुनाया जाता है तो यहां पे भी इलेक्टरी वेव का ही यहां पे भी आपका इलेक्ट्रो मेगनिटिक फिल्ड का इस्तमाल किया जाता है ठीक है ओके बस यह याद रखना हेड़फोन को एनलॉग ऑडियो पोर्ट से कनेक्ट किया जाता है जो कोशन अगर बन जाएगा इसमें तो यह बन सकता है कि हैड़फोन को कौन से पोर्ट से connect किया जाता है ठीक है तो याद रखना headphone को analog audio port से connect किया जाता है headphone को analog audio ठीक है audio port से connect किया जाता है तो यह analog port होता है analog port होता है आपके system के अंदर और analog port से ही इसी को क्या करते हैं connect करते हैं तब आवाज इसमें आनी शुरू हो जाती है इसमें कोई तार तो होता नहीं वहीं कनेक्शन होता है आपका wireless होता है Bluetooth होता है Bluetooth से आप इसको connect कर सकते हो और जहां पर भी हो गाने सुन सकते हो है अब हम करने वाले most important questions के बारे में ठीक है हां जी ओके देखो आब हम क्या करने वाले हम करने वाले कौन कौन से questions इससे बनते हैं और उन सारे questions का आपको answer देना है जल्दी से करके देखते हैं फटाफट किसका answer आता है और कितने स्टूरेंट्स ने थोड़ा serious होके पढ़ना शुरू किया है ठीक है चलो तो स्टार्ट करेंगे अपने question को एक में रुकना में next bpt open कर लेती हूं ओके तो यहां पर स्टार्ट करते हैं अपनी question answer वाली series को first question यह रहा आपके screen पर question दिख रहा है चलिए question दे रखा है आपको यहां पे इन में से कौन सा printer एक बार में पूरी लाइन को छापता है और जिसने करा ना गलत फिर में बताती हूं ठीक है चलिए बताइए जल्दी से which of these printers print the entire line एक बार में पूरी की पूरी लाइन चापने वाली शम्ता वाला कौन सा printer होता है option आपके सामने है laser printer inkjet printer electromagnetic printer या line printer clear question number one के लिए जल्दी से बताइए कौन सा option correct हो जाएगा है बिल्कुल होती है problem क्यों नहीं होती है सुमिच्छी थेंक्यू सो मच problem होती है क्यों एक प्रॉब्लम यहां पर होती है है ना headphone अगर आप ज्यादा इस्तमाल करोगे यह फोन भी आप लोग इस्तमाल करते हैं जादा सुनोगी नहीं तो सुनने की शमता कम हो जाती है है ना तो ज़्यादा नहीं लगाया जाता आप speaker पर करके सुनों वो ज़्यादा चाह रहेगा यहां पर फिल्कुल स कूछ लोग लेजर प्रिंटर भी कर रहे है तो यहां पर ना पर a डे सकता है यहां पर आपको दे सकता है यह द्रम प्रिंटर थे सकता है यहाँ रखना अगर एक तरफ ड्रम प्रिंटर लिखा और एक तरफ लाइन प्रिंटर लिखा है तो भी आप आंसर लाइन प्रिंटर पे ही लगाओगे अब आप कहोगे कि मैं लेजर प्रिंटर क्यों नहीं है तो मैं आपको बताती हूं लेजर प्रिंटर और इंक जेट प्रिंटर ये दोनों एक बार में पूरा पेज छापते हैं ना की लाइन ठीक है तो लिख लेना यहाँ पे जहां पे भी आप लोग लिख रहे हों कि जो लेजर प्रिंटर होता है और जो इंक जैट प्रिंटर होता है ये दोनों के दोनों आपके पेज प्रिंटर होते हैं ये दोनों के सेकेंड की तरफ मूव करते हैं इतना टाइम काफी है ले लिया होगा स्क्रिंशॉट चलिए कोशन नंबर सेकेंड यह आपके स्क्रिंट पर वो कोशन नंबर सेकेंड आपको क्या देरखा है तो यहां पर पूछा है माइक्रोफोन का विश्कार किस सन में हुआ था माइक्रोफोन वाज इन्वेंटेड इन विच एर कौन से एर में हुआ था 1677 1877 1879 या फिर 1990 तो यहां पर आंसर बताना है जल्दी से और यह बता देना कि माइक्रोफोन की अविश्कारक कौन थे अच्छा यहां पर किसी ने पूछा है अच्छा हमारी मांगी पूरी करो नाम देखाए मैं नाम लेने बैठी तो फिर कोशन नहीं होंगे ठीक है और मेरे को भी लगता है और आपको भी लगता है कि वह कोशन होने ज्यादा जरूरी है देखो डिसकावरी में और इन्वेंशन में क्या नतर होता है आपने इसे पूछा था किसी ने खोज करता और बिचनी शुरू होई थी तो हडपा की सभयता हो जो पूरी नीचे दब गई थी उसी में से इंट जो थी निकाल निकाल के उसमें ट्रेन की पट्रियों पर बिचाया जा रहा था तब जाके पता चला कि बढ़ी मजबूत है तो पता चला कि अच्छा ही हडपा काल की है ठीक भी तो बता दो किसने इंवेंशन किया था बिल्कुल सेकेंड कॉप्शन भी बिल्कुल सही और आंसर भी आना स्टार्ट हो गया है कुनाल जी मल बर्लिन आंसर आ रहा है आपका मान वी जी ओकी दिपांक जी बिलकुल यहां पर आप सभी लोग आंसर कर रहे हो निशा जी त to answer बता दूं सब्टा जाहां पर makeup skills बिल्कुल ठीक है आंग फॉल सकते थे माइक्रो वीडिन है है कि इसको लाइक पूल शक्ते थे माइक्रोपोन लिक था ता तो जब भी माइक्रोफोन में गाना गाएंगे तो मान लिखी होनी चाहिए नहीं तो अगर लड़की गारी है तो लाइनर लगा के गारी है कैसे भी आप याद रख सकते हो बस चीज़े याद उनी चाहिए करेक्ट आंसर यहां पर ऑप्शन भी नेक्स कोशन कोशन नमबर थर्ड आपके स्क्रिन पर यह रहां कोशन नमबर थर्ड रखा है वर्तमान में अधिक प्रयोग में आने इंपोर्ट डिवाइस इस कौन सी सबसे ज्यादा इस्तमाल होती है मदर बोर्ड सीपी यू की बोर्ड या फिर यहां पर ऑप्शन हो जाएगा आपका सिस्टम यूनिट ठीक एक बार जल्दी से फिर इसके ऑप्शन पर भी नजर डालेंगे हम लोग ओके हां बर लिनर बिल क्या जो कि कीबोर्ड है और आंसर आप लोगं का बिलकुल ठीक है यहां पर ऑप्शन सी मतलब कीबोर्ड सही आनसर हो जाहेगा यहां पर कीबोर्ड सबसे सही आंसर है देखो input device क्या होता है जो की data को बाहर से अंदर की तरफ देता है है ना in करता है computer के अंदर डालता है तो जब भी जिस भी device के साथ आप data को बाहर से computer के अंदर डालती हो तो वो क्या कहलाता है वो कहलाता है आपका input device clear चलो input device दो ही main होते हैं वैसे तो सारी input device हैं बट दो ही मुख्य रूप सो उनका नाम जाना जाता है, पहला input device आपका keyboard ही आ जाता है, तो first number पे कौन जीता है हमारा keyboard जीता है, और दूसरे number पे आता है mouse, याद रखना, ये दो मुख्य input device हैं, और इन में भी पहले number पे keyboard, दूसरे पे mouse, keyboard, keyboard बताओ जल्दी से कि keyboard में toggle की कौ कौन सी होती है, question में question, ठीक है, जल्दी से बताइए, keyboard के अंदर toggle की कौन सी होती है, तो toggle की कौन सी होती है, option नहीं मिलेगा, चीजे मैंने आपको पढ़ा रखी, answer चाहिए बस, हाँ जी, बिल्कुल सही भी, क्रिस्टोफर मुझे बता था, मैं keyboard लिखोंगी, आप लोग इस और वो चीज, computer के अंदर आपको दिखाई देती है, ठीक है, तो यहाँ पर आंसर आना, start हो गया है, बताओ जल्दी से बार, okay, caps lock answer है, सबसे पहले, KK Pratap जी, आपका, और यहाँ पर answer रहा है, 2 की होती है, विनाज जी बिल्कुल, बट कौन सी की होती है, हर्ष जी, और सु lock, जिससे capital लिखते हैं, और दुबारा दबाओगी, तो small letter में आ जाएगी, evcd, और दूसरी होती है, number lock, और number lock से याद रखना, जो question बनता है, जो मैंने आपको बताया भी था, number lock होती है, आपकी numerical pad पे, जहाँ पे 1, 2, 3, 4 होते हैं, तो number lock, अगर आप एक बर प्रेस कर दो है, जैसे direction करते हैं, उपर, नीचे, आगे पीछे, तो यह direction का काम करता है, number pad, अगर number lock को आप प्रेस कर देते हो, और यह दोनों ही toggle की है, ठीक है, चलिए, आगे चलते हैं, next question है, question number 4, आपके screen पर यह रहा, और question number 4, दे रखा है, पढ़ना है, बताना है, इसका answer क्या होगा हाँ जी, बिल्कुल, toggle key का मतलब, toggle key क्यों बोला जाता है, क्योंकि toggle का मतलब होता है, होती तो एक ही है, लेकिन काम उसके दो अलग-अलग होते है, मतब एक बार ही आपने प्रेस करी, तो दूसरा काम कर रही है, दुबारा same key को प्रेस कर रहे हो, तो दूसरा काम कर रही है, है ना चलो बताना है यहां पर क्या होगा इसका अंसर बिल्कुल ठीक है भी कैप्स लॉक और नंबर लॉक चली कोशन नंबर फॉर दशमलव बिंदू को प्रयोग करने वाला पहला उपकरण कौन सा था कौन सा था ठीक है यहां पर बताना है आपको और अगर आप अप्शं को को तो को आपको आंसर मिल जाएगा ठीक है चाहिए इंपूट का हो चाहिए आउटपूट का हो क्लियर ओके तो यहां पे आंसर अच्छा कैलकुलेटर होगा एबकस होगा आरे वा पहली आपकी बिंदू दशमलव बाली देखो यहां पे अगर मैं बताती हूं तो इसका आंसर ऑप्शन ए सही होगा नैपियर बो और कैलकुलेटर में से प्लस माइनस मल्टिप्लाइ इतना ही था मार्क वन हो नहीं सकता यह तो वहीं कंप्यूटर था कंप्यूटर की बात थोड़ी ना कर रहा है यहां तो बात हो रहा है दशमलव की उसके बाद यहां पे हम बात करते हैं अबकस नहीं हो सकता यह तो पहल तो चाइना की ट्रिक दिखाते हैं वो वो ने पिर बोन की ट्रिक थी मतलब यहां पर क्या करके इसको ऐसे दिखाया जाता था ठीक है ऐसे करके यह कुछ इस तरीके से होता था अगर मैं इसकी क्यालकुलेशन करूंगी तो प्लस फोर कर दोंगी तो आगया फूर ऐसे आप कितनी भी बड़ी संख्या की कैलकुलेशन करना चाहो नैपिर बोन में कर सकते थी ठीक है तो यहां पर आंसर हो जाएगा नैपिर बोन दशमलव मतलब पॉइंट से संबंदित फ्रेक्शन से संबंदित जो चीज़ शुरू हुई वह नैपिर बोन के टाइम पर ही हुई थी क्लियर अचाहा है समझ में आपे ओके आगे बात करते हैं तो यहां पर क्लियर हो गया होगा अभी आपका नैपिर बोन बिलकुल सही आंसर होगा नेक् यहां पर बताना है आपको हां जी यहां पर बताना है LED की फुल फॉर्म क्या होगी जल्दी से एक बार what is the full form of LED यहां पर ऑप्शन दे रखें आपके स्क्रिन पर एक बाद जल्दी से पढ़ेंगे उसके बाद आंसर करेंगे लाइट एमिटिंग डायोड लिक्विड एमिटिंग डिस्प्ले लैस एमिटिंग डायोड या फिलो एमिशन डिस्प्ले ठीक है तो what is the full form of LED और कहां पर इस्तमाल होती है तो कुशन नुम्र फाइ किसको पढ़ाता monitor को पढ़ाता है ना तो monitor कितने टाइप के होते हैं monitor आपके होते हैं यहां पर हमने कौन कौन से बढ़ेते हैं एक पढ़ाता हमने CRT cathode rate u दूसरा हमने पढ़ा था LCD, Liquid Crystal Display और तीसरा हमने पढ़ा था LED, Light Emitting Diodes LCD का ही पार्ट है LEDB और TFTB अच्छा TFT की Full Form क्या थी? What is the Full Form of TFT? TFTB थो आपका एक Monitor होता है, जो LCD का प्रकार होता है तो TFT की Full Form क्या थी? PDF देखो ये जो Questions है ना, जो Questions मैं करवा रही हूँ इसकी PDF आप लोगो को मिलेगी, क्योंकि मैंने इस बात पहली बोली थी जो मैं Notes करवाँगी, जो Notes बनवाँगी, वो आप खुद बनाओगी लेकिन जब भी मैं Questions करवाँगी, चाहे 1 करवाँगी, चाहे 2 करवाँगी, चाहे 5 करवाँगी तो उन Questions की PDF में आप लोगो को जरूर दोंगी, इसकी PDF आप लोगो 100% मिलेगी, क्योंकि Questions करवा रही हूँ PDF के लिए आपको कैसे सर्च करना है, तो भई आप लोगोंने हमारा Example का Official App तो डाउनलोड कर ही रखा होगा और अगर नहीं कर रखा है तो डाउनलोड कर लीजेगा, क्योंकि PDF आप लोगो यहीं से मिलेगी और इसी Class की नहीं, जितनी भी Classes आपकी YouTube पर Free होती हैं, उन सब की PDF आपको Example Official App से ही मिलेगी तो आपको पहले Example Official App में जाना है और उसके बाद आप यहां पर सर्च कर सकते हो For All Exam, For All Exam या फिर दिल्ले पुलिस ठीक है, ठीक है तो यहां पर आपको जाना है और यहां पर जाने के बाद आप Computer Subject को चुनना और उसके बाद आज के डेट से जो की है 30 जुलाई आपको PDF मिल जाएगी, clear, तो यहां पर आन लग गया Thin Film Transistor बिलकुल सही आंसर है, शिवी, संदीप, स्टडी, रोशनी जी बिलकुल, correct आंसर आप लोग कर रहे हो, अवनीशी, पवन जी बिलकुल सही, तो यहां पर इसकी Current Pass करते हैं, और फिर स्क्रिन पर हमको पूरी मूवी दिखाई देती है, clear, अब जल्दी से बादा दो मुझे, Transistor कौन से PD में आया था, Transistor in which generation, हां जी, बताना है आपको जल्दी से, Transistor कौन से जनरेशन में आया था, Transistor आपकी, जो कौन सी PD में आया था, Transistor का इस्तमाल कौन स और इसको बनाने वाले जो वो तीन वैग्यानिक थे ना, उन तीनों का नाम भी बता देना अगर बता सको तो, ठीक है, क्योंकि उनको Nobel Prize मिला था, इसी चक्कर में, उन्होंने ट्रांजिस्टर को बनाया, मतलब जो बिजली पहले वैक्यूम ट्यूब का जो इस्तमाल हो रहा था, तो बिल्कोल दूसरी जनरेशन में था, वरी, इगोट रांजिस्टर आपका, second generation में अ था, और second generation में की जनरेशन था, तो इसको मना था, अबर्डिन न्याम् था। तो बर्डिन नाम था, बिएक वियक्ति ओ रिधिकी का बनाया था ट्रांजिस्टर और ट्रांजिस्टर को बनाने के बाद मिलता है जो जौनी मिलकर कई चलते है नेक्स को शिंट पॉप कर एंगे कौॉष्ट नमब फिर जो भी सब्जेक्ट आप लोग देखते हो यूट्यूब पे फ्री PDF आप लोगो वहीं पर अविलेबल होगी ठीक है बट मैनत करने पड़ेगे वह नोट्स के लिए आप लोगो को ही लिखना पड़ेगा कोशन नंबर 6 क्या दिरखा है आपको एक मिनट कोशन नंबर 6 आपको दिरखा है कंप्यूटर और सिस्टम पैरिफेरल्स डैट रिसीव डेटा फ्राम प्रोसेसिंग यूनिट आर कॉल्ट आपट डिवाइस रिसीवर प्री प्रिंटर डॉक्यूमेंट या फिर एनलोग डिव या कहा जाएगा जो बहारी तोर पी डेटा को प्राप्त कर रहे हैं आउट्पूट डिवाइस रिसीवर पुर्म मुद्रित दस्तावेज या फिर एनलोग कंप्यूटर या दस्तावेज तो सिक्स का ऑप्शन यान स्टार्ट हुआ है सिक्स का आंसर आप लोग बीभी कर र यहां पर आंसर आप लोग आउट्पूट डिवाइस कर रहे हो तो बिल्कुल सही है यहां पर ऑप्शन ए जब भी भाई उपकरन की बात होती है जब भी बात होती है किसकी कंप्यूटर पैरिफेरल डैट रिसीव डाटा फ्रॉम प्रोसेसिंग यूनिट प्रोसेसिंग को कंप्यूटर के पापा जी बोलते हैं मतलब एक तो होता है या इंपूट है ना दूसरा होता है इसका प्रोसेस तो पहले डाटा को आप इंपूट करोगी फिर प्रोसेस चलेगा और तीसरा आपको बिल जाएगा तो वही चीज़ यहां पर बोली है प्रोसेस हो चुकी है अब कौन सी peripheral device की मदद से आपको दिखाया जाए तो यहां पर answer output device हो जाएगा 6 का option A बिलकुल सही है और सही सही बताना last में कि कितने सही हुई है आप लोगों की answers यहां पर चलो clear है यहां पर तो यहां पर आपका option A बिलकुल ठीक हो जाएगा आप देखो अगर मैं बात करत है और data को एक analog signal में बना कर छोड़ देती है जैसे अगर मैं आप लोगों को बताओं यह जो receiver होता है ना यह एक तरीके से register की form में होता है जो यह receiver होता है नहीं तरीके से register की form में होता है इसने क्या किया हम लोगों से data लिया हम लोग A और B में data भेजते हैं और उसके बाद data को 0 & 1 में 0 & 1 में convert करके computer को दे दिया फिर computer से data लिया 01 में और फिर हम लोगों को हमारी भाषा में data दे दिया मतलब यह जो process कर रहा है है यह receiver का काम कर रहा है signal को receive करने का ठीक है ओके चलो क्लेर है क्यूट बच्चा जी अच्छा आप आंसर करें में फिबी नाम नहीं ले रही है से में कि बहुत सारे बच्चों का नाम नहीं ले पा रही हूं बट कोई निया आप लोग जो भी आंसर कर रहे हैं आप लोगों क memory unit तो basically इन सब में छोटे छोटे रजिस्टर होते हैं जिसमें memory को स्टोर करके रखा जाता है और इस्थाई रूप से याद रखना यहां पर बाकी analog device दे रखा है तो वो तो नॉर्मल ही है जो आपकी भाशा को 01 में convert कर दे इसके बाद next question की तरफ move करते हैं question number 7 आपके screen पर यह रहां question number 7 पर यह अच्छे से और इसका answer देना है magazine newspaper किताबे छापने के लिए इन में से कौन से printer की मदद ली जाती है विच प्रिंटर आर यूज टू प्रिंट मैगजीन न्यूज पेपर्स एंड बुक ऑप्शन है thermal प्रिंटर ऑप्शन भी है चैन प्रिंटर ऑप्शन सी है इलेक्ट्रो मैगनेटिक प्रिंटर या अंसर क्या हो चाहेगा है हां जी बिल्कुल सही ठीक है बिल्कुल सही एल्यों और सीयों में क्या होता है तो यहां पर बताओंगे अवनीज जी इसके जस्ट बाद वही टॉपिक चलेगा आपका मैमोरी तब हम वो चीजों को और अच्छे से क्लियर करेंगे ठीक है अभी व अगर हमें बात करते हूं सेवन की कौन सा ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा तो यहां पर देखो ऑप्शन डी में और सी में ज्यादा तर आपकी कन्फ्यूजन हो रही है तो यहां पर अगर हम लोग बात करते हैं तो यहां पर आप लोग का आंसर करेक्ट हो जाएगा Static Printer जो की Option D है Electro Static Printer Electro Static Printer एक ऐसा Printer है जो की चीजों को छापता है और इसी से Electro Static Printer की मदद से ही आपका जो न्यूस पेपर है उसमें चीजों को दिखाया जाता है या छापकर वो आपको मिलता है ठीक है तो Electro Static Printer होगा Magnetic Printer तो पेज को अगर बहुत बड़ी बड़ी हमी नॉर्मली अगर पेज की प्रिंटिंग करनी है अगर आपको दे दिया जाए कि सबसे ज़्यादा शमता वाला 200 पेज को प्रती मिनट चाप देता है पढ़ा थाना कल 200 पेज को प्रती मिनट चापने वाला सबसे ज़्यादा अधिक शमता वाला कौन सा प्रिंटर होता है तो वो आपका Electromagnetic Printer होता है ठीक है तब आप बताओगे Electromagnetic Printer होगा Confuse मत होना दोनों में Confuse मत होना यह आपका Electro Static Printer होता है ठीक है तो Thermal Printer का Use, Thermal Printer का इस्तमाल कहां पे होता है जल्दी से बार आंसर करना है हाँ जी यहाँ पे 7 का बिल्कुल ठीक है Question No.7 के लिए आपका Option D सही होगा अच्छा A नहीं होगा भई यहाँ पे बात कर रहा है वो News Paper की जो News Paper आप सुबह सुबह पढ़ते हैं उठके तो वो News Paper जो छपता है वो इसी से छपता है Electro Static Printer से आपने देखा होगा ना News Paper जो होता है उसके साइड में News Paper के साइड में यह चार बिंदू बनकर आते हैं और चारों में अलग-अलग कलर होता है एक ऑता है ब्लैक कलर का है ना एक होता है इस आ Со इक काली दूसरा आहा है आपका पीले रंग का दूसरा होता है आपा लाल रंग का या फिर मेजंटा color दे देता हैd और चौता होता है आपके नीले रंग थो यह जो चार ऑपर नंकर आर electrostatic printer इसके अंदर ये चार ही कार्टेज होती है चार ही बॉटल होती है और उसी को प्रिंट करके बनाया जाता है बेसिकली आपके एक्जाम के लिए इसलिए important है कि color के लिए कौन से color का इस्तेमाल किया जाता है colorful printer चाहिए तो हम इस्तेमाल करते हैं काला पीला नीला लाल ठीक है याद रखना तो यहां पर आंसर कर रहे हो आप शॉपिंग के लिए ATM के लिए बिल्कुल ठीक है तो यहां पर शॉपिंग मॉल में ATM के लिए रोड बस यह जो बिल बनाता है यह आपका thermal तर्मल प्रिंटर ही इस्तमाल होता है तो एटीयम में किसके इस्तमाल होता है कौन से प्रिंटर का तो थर्मल प्रिंटर का इस्तमाल किया जाता है टेमपरिचर के अधार पर आपके तापमान के अधार पर यह डाटा को छापने का काम करता है और यह भी याद रखना जो आपक वोगी तो इंटर्नेट वाली क्लास कब होगी तो इंटर्नेट वाली क्लास आपकी दो बघजे से होती है ठीक है वो Practible के लिए इन्टरनेट्थ आपके से इनड़ेकर्वा Do वाले पेज की मदद से ही उस पर थर्मल प्रिंटर अपने डाटा को प्रिंट कर पाता है कोशन नंबर एट आपको क्या दिर रखा है तो कोशन नंबर एट में हैं यह वाला कोशन तो रिपीट हो गया यह वाला कोशन तो अभी हम ने किया था यह कोशन तो रिपीट हो चुका है आप लोगों का इसकी जगा चलो एक कोशन में लिख कर बता दूँगी ठीक है कोई बात नहीं इसकी जगा यह कोशन में आपको भी लिख कर दे दूँगी हां जी यह कोशन रिपीट है बिलकुल पता चल गया मुझे भी चलो बताओ एक पार जल्दी से तो यह इसका आंसर क्या हो चाहेगा अभी हमने पढ़ाता है इसका आंसर आउटपूट डिवाइस होगा ठीक यह रिपीट को चैने कोई दिख्कत नहीं एक कोशन रिपीट हो चुका है चलो जल्दी से अभी और कोशन है जो कि मैं बताती हूं आप लोगों को कहां लिको इसको ना फिर स्केंट पर लिखते हूं ठीक है यहां पे जगा यहां पर को एक को देती हूं जो हमार मौनिटर होता है वो रंगों के अधार पर कितने पार्ट में बटा होता है जो हमारा मौनिटर होता है वो रंगों के अधार पे रंगों के अधार पे कितने पार्ट में बटा होता है मतलब on the basis of color ठीक है color के base पे यहां पे लिख लेना on the basis of color color के base base के हिसाब से आपको बताना है जो आपका printer होता है sorry जो आपका monitor होता है वो कितने part में या कितने भागों में विभाजत होता है तो यहां पे answer 3 आना start हो गया है ओके यहां पे answer आप लोगा 3 आ रहा है 3 ओके और वो तीन कौन कौन से बता दीजे यह कोशन मैंने लिख दिया है ठीक है वो कोशन रिपीट हो चुका था कोई दिक्कतवारी बात नहीं हमने को राइट लिख चुके हम चलो देखो यहां पे अगर हम बात करते हैं तो monitor आपका तीन आ रहा है बिल्कुल सही है लेकिन नॉर्मली हम इसको दो पाइट में ही समझते हैं ठीक है ओके रेड ग्रीन ब्लू वह वाला बोल रहे हो हां वो तो है वो तो औरिजनल कलर ही है ठीक है बाकि अगर में monitor की बात करते हूं तो एक आता है आपका मोनो क्रोम मौनिटर एक होता है आपका मोनो क्रोम मौनिटर इसको लिखेगा हिंदी में भी इसको हम बोलते हैं मोनो क्रोम मौनिटर दूसरा मौनिटर होता है आपका कलरफुल मौनिटर दूसरा होता है कलरफुल मौनिटर ठीक है इसको हम बोलेंगे रंगीन मौनिटर और क का ही पाइट होता है ग्रे मॉनिटर कलर फुल मॉनिटर का ही पाइट होता है ग्रे मॉनिटर से चुन तो चलो यहाँ पर देखो एक बार तो यह आपका Monochrome Monitor, रंगीन में Gray Monitor और RGB रंगीन के अंदर दो आते हैं, पहला आता है Gray Monitor और दूसरा आता है जिसके अंदर सारे Color होते हैं, मतलब तीनों होंगी, RGB, Red, Green, Blue, clear? तो यह तीनों होते हैं इतना याद रखना है यह तीन होंगे देखो अगर हम बात करते हैं मोनो क्रोम की तो मोनो मतलब होता है अकेला मोनो का शब्द इंग्लिश का इसका मतलब होता है और क्रोम का मतलब होता है कलर मतलब एक कलर वाला मॉनीटर आपका मोनो क्रोम कहलाता है त जैसे अगर आप अपने laptop में या computer में command prompt को open कर लो तो इसके अंदर आपको दिखेगा black color की screen होती है background होता है और जो भी चीज़े आप लिखोगे white color से लिखी जाएगी तो वो screen आपकी monochrome है clear और बाकी हम देखेंगे gray scale वाले में तो gray scale में black color होता है white color होता है और दोनों का mix-up भी होता है gray color वहीं से निकल कर आता है तो यह तो अपर यूज नहीं होते यूज हो रहे हैं आजकल हमारे RGB वाले मतलब red green blue यह main color होते हैं ठीक है कौन से होंगे तो यह red green blue यह main color होते हैं ठीक है चलो तो यहां पर आपका यह जो session है यह होता है आपका complete ठीक है तो यहां पर हमने क्या पढ़ लिया यहां पर आज हम अपने questions भी कर चुके है question के साथ साथ हम लोगों ने complete कर लिया अपना पूरा session input output भी हमारा complete हो चुका है ठीक है तो कल से हम चलेंगे memory की तरफ computer की memory क्या होती है उसके बारे में जानेंगे बत से पहले मैं बता दौ कि आप लोगों को तो फुगा को जापान का रिलीज हुआ है अभी सूपर कम्पेटर तो एक्जाम पूर आपको एक्जाम पूर ओफिशल एप पर जाना है और उसके बाद आप लोग को जाना है यूट्यूब फ्री पीडिएफ कहां पर तो यूट्यूब फ्री पीडिएफ इस वाले ऑप्शन पर जाना और इसके बाद आप लोग कहां पीजाओगे तो इसके बाद आप लोग उपन करना के Roger all एक्जाम वाला सेक्जन और for all exam में आप लोग जाना computer वाले section में और computer पर जब आप जाओगे आपको PDF मिल जाएगी वहाँ पर date लिखाओगा 26 जुलाई उससे आपके आप 100 questions आपको मिल जाएंगी तो यही है ऐसे ही आप लोगो को क्या मिलने वाला है PDF मिलेगी बाकी आपको मैं question देती हूँ अपलोड है मैंने खुद चेक करी अपलोड है इसलिए मैं बोल रही हूँ हां जी अपलोड हुई है मैं खुद चेक कर चुकि वेक सिंग जी चली अच कंप्योटर की मैमोरी कितने टाइब की होती है कितने प्रकार की कंप्योटर की मैमोरी होती है यह आप लोगों का होमवक है और बहुत अच्छे से आप लोगों को यह आफ्लाइन कमेंट में बताना है ठीक है चली तो भी आची क्लास को बस यहीं तर रखते हैं आपके कितने नंबर आए तो वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि पूरे में से कितने नंबर आए और सच-सच बोलना बागी कोई डाउट है तो पूछ सकते हो और होमग जरूर कर देना क्लास को करते हम यहां पर एंड मिलते हैं कल अपनी टाइम पर ठीक एक वजे तब तक के लिए और मैं एक बार और बता दूँ भी नोटिफिकेशन दे दू तो दिल्ली पुलिस का हमारा बैच लॉंच हो चुका है दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल का बैच लॉंच हो चुका है डेट आ चुकी है इसकी तो आप लोग जॉइन कर लीजे जिनों ने जॉइन नहीं किया है और हरे क्लास बहुत सुपर डूपर तरीके से चल रही है, जो बच्चे पढ़ रहे होंगे, आप उनसे concern कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, बैच को purchase करने के लिए आप उसको online हमारी example official app पर जाकर भी purchase कर सकते हैं, बाकी आप यहाँ पर call कर सकते हैं, तो calling number आपको भी मिल जाएगा जो poster लगेगा, call करकर सारी detail आपको वहाँ से मिल जाएगी, ठीक है, UPSI का निस्चे बैच भी launch हो चुका है, तो अगर आपका सपना है वर्दी पहन कर देश की सेवा करना, तो आप UPSI निस्चे बैच से जुर जाएए, चली तो class को करते हैं, मिलते हैं कल अपनी time पर, ठीक तो हम लेकर आएं आपके लिए निस्चे UPSI 2020 बैच, इसके लिए डाउलोड कीजे हमारी एक्जाम पर ओफिशिल एप, या फोन कीजे हमें निमलिखित नमबरों पर फॉर header on, मिलते हैं, मिलते हैं, मिलते हैं दो ऴाज़ेड़ म्तारय धं सब्तवेश एंभरो भी, या लेकर जो जें में थाएं क्विश हैं, मिलते हैं GOSें से ऑी किज तो रहेसे हिरोन कीजें धर्ओी हमें इंटत क questi अपे हमें काया था इंटाएं वागाने हैं जागावाने झाल झाल